हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले इस वीडियो में cbse के रिवाइज सिलेबस 2021 और 22 के बारे में। इसके अलावा cbse ने न्यू मार्किंग सिस्टम इस बार लॉन्च कर दिया है, यानी पिछली बार की तरह जो एग्ज़ाम होते थे, जो एग्ज़ाम का पैटर्न हुआ करता था, उस एग्ज़ाम पैटर्न में 2021-22 जो बोर्ड एग्ज़ाम होंगे 2022 में, उसमें काफ़ी बदलाव आने वाला है। चाहे वो नाइन्थ क्लास हो, चाहे टेंथ क्लास हो, चाहे इलेवंथ, चाहे ट्वेल्थ, सभी के मार्किंग सिस्टम और क्वेश्चन पूछने के तरीके में या क्वेश्चन पूछने के पैटर्न में पूरी तरह से बदलाव लाया गया है। cbse ने यह फैसला लिया है बहुत सोच समझकर। तो दोस्तों देखते हैं कि क्या फैसला लिया गया है। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को आखिरी तक देखें और वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते हैं। दोस्तों चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो cbse ने क्या फैसला लिया है दोस्तों कि रिवाइज स्कीम के अनुसार कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं cbse बोर्ड एग्जाम के लिए 20% जो है क्वेश्चन कैसे होंगे, अब योग्यता आधारित प्रश्न होंगे। जी हाँ, योग्यता के आधार पर प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी सिलेबस से बाहर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यानी सिर्फ अब हमें सिलेबस पे ही इर्द गिर्द घूमने नहीं है, उसके अलावा भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा जो 20% जो क्वेश्चन होंगे दोस्तों होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे और, और ये जो प्रश्न होंगे योग्यता आधारित प्रश्न, बहुविकल्प प्रश्न एमसीक्यू के, के होंगे। इसमें केस स्टडी यानी केस आधारित प्रश्न पूछे जा सकते हैं और स्रोत के आधारित एकीकृत प्रश्नों या किसी अन्य प्रकार के रूप में हो सकते हैं। ठीक है, तो वो जो 60%, वर्तमान में जो 70% जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो लघु उत्तरीय या लंबे उत्तर प्रकार के होते हैं, लेकिन अब इसे घटाकर कितना कर दिया जाएगा, लघु उत्तरीय प्रश्नों को वो कर दिया जाएगा साठ प्रतिशत, साठ प्रतिशत, यानी इस लघु उत्तरीय प्रश्नों को, लंबे प्रकार के प्रश्नों को 10% घटाकर 60% कर दिया गया है। और जो एमसीक्यू आते हैं उसको 20% और 20% जो है योग्यता आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों क्लासों में। ठीक है दोस्तों, जरा देखते हैं cbse जो प्रेस रिलीज हुआ उसमें क्या क्या बताया गया है। तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी central board of secondary education के द्वारा जो नया पैटर्न बनाया गया है, देखो 2021 में जो पैटर्न हुआ करता था उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन होते थे दोस्तों वो इंक्लूडिंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वो कितने होते थे, 20% हुआ करते थे। लेकिन अब क्या होंगे, अब इसमें 20% जो क्वेश्चन क्या ऐड कर दिया गया है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, वो कितने हो जाएंगे 20%। These can be in the form of multiple choice question और case based question, source based integrated question और एनी अदर टाइप्स। ठीक है, तो सिलेबस के इर्द गिर्द नहीं, अब हम सिलेबस से जब बाहर जाकर भी क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा। ये बहुत अच्छा फैसला लिया गया cbse द्वारा, क्योंकि इससे बच्चों में कंपटीशन की भावना ज़्यादा जागेगी। क्योंकि आपको पता है कि आजकल कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो चुका है दोस्तों। केवल किताबी ज्ञान और सिलेबस के अगर हम इर्द गिर्द घूमेंगे तो हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होने वाला है। तो बहुत अच्छा फैसला cbse के द्वारा लिया गया है मेरे विचार से।
इसके बाद देखें केस बेस्ड सोर्स जो क्वेश्चन हुआ करते थे वो उसमें 10% हुआ करता था, राइट। लेकिन अब जो केस, अब इनमें क्या कर दिया गया है, इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन विल भी कितना हो गया दोस्तों, 20%। और जो short answer long answer type question 70% हुआ करता था, अब उनको घटाकर कितना कर दिया गया, 60% कर दिया गया है। और ये परीक्षा पैटर्न है ना, क्वेश्चन पैटर्न 2022 के लिए पूरी तरह सेट कर दिया गया है। यानी अब cbse बोर्ड द्वारा अच्छी तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जाम को ध्यान में रखकर बच्चों की पढ़ाई को आगे फोकस करने पर ध्यान दिया जा रहा है, ताकि बच्चे केवल किताब पर ही फोकस ना करें, उससे अलग भी उन्हें कुछ नॉलेज हो कि जो कि आज के समय की बहुत ज़्यादा डिमांड थी और मांग है दोस्तों। चलिए, ये तो रहा ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास में क्वेश्चन। अब बात करते हैं नाइन्थ और ट्वेल्थ, नाइन्थ और टेंथ में क्या कर दिया गया है। कक्षा 9-10 के लिए न्यूनतम 30% जो है योग्यता आधारित प्रश्न होंगे और जो उसमें वस्तुनिष्ठ प्रकार के यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के कितने होंगे 20% और शेष 50% जो होंगे दोस्तों होंगे लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तर प्रकार प्रश्न होंगे। वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में कक्षा 10वीं में 20% जो होते थे वस्तुनिष्ठ यानी वैकल्पिक प्रश्न होते थे, 20% केस आधारित होते थे और 20% स्रोत आधारित एकीकृत प्रश्न हुआ करते थे और 60% जो हुआ करता था वो लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय प्रकार प्रश्न होते थे। लेकिन अब वर्तमान में इसको भी घटा दिया गया है। अब लघु उत्तरीय जो प्रश्न होगा वो 50% होगा और इसके 30% जो होगा दोस्तों वो क्या होगा, योग्यता आधारित, और 20% जो होगा वो होगा वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होंगे। तो बहुत अच्छा फैसला लिया गया cbse पैटर्न के द्वारा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है मेरे विचार से तो, क्योंकि इससे विद्यार्थियों में कंपटीशन की भावना जागेगी। cbse जो, जो प्रेस रिलीज किया गया है इसमें साफ साफ लिख दिया गया है कि competency based question would be minimum 30%, 30% जो होंगे 100 में से वो कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होंगे। This can be in the format of multiple choice question, case based question और source based integrated question of any other types. और इसके अलावा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कितने होंगे दोस्तों, 20% क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और रिमेनिंग 50% शॉर्ट आंसर लॉन्ग क्वेश्चन होंगे। तो ये cbse द्वारा बहुत अच्छा फैसला लिया गया है। इससे क्या होगा दोस्तों कि बच्चों में एक तो कंपटीशन की भावना जागेगी, क्योंकि बच्चे बस सिलेबस को पार्ट को रट कर उसे याद कर लेते थे और अगर उसके अलावा क्वेश्चन नहीं आता था तो एग्जाम में कुछ भी नहीं कर पाते थे। अब क्या होगा कि बच्चे ना सिर्फ सिलेबस को पढ़ेंगे बल्कि सिलेबस के साथ साथ उससे रिलेटेड संबंधित अन्य फैक्ट को भी चेक करेंगे। इससे ना सिर्फ बच्चों की योग्यता बढ़ेगी बल्कि उनकी ज्ञान में और ज़्यादा इजाफा होगा, जो उनके आने वाले समय के लिए काफ़ी अच्छा होगा। चलो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को जल्दी शेयर कर दीजिए। आई होप मैं आप सभी की डाउट इस वीडियो में क्लियर कर पाया हूँ। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।